गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं आपका दो सुंदर आज हम बात करेंगे एसी सिस्टम के उपर ही एसी साइकिल के उपर ही क्योंकि हम एसी साइकिल के उपर ही बात कर रहें पिछली वीडियो में हमने एसी कंप्रेसर के बारें बात किया उसके बाद मैं कंडेंसर के बारें के अंदर तो मैं इस ही साब से मैं आपको ट्रेनिंग दे रहा हूं कि जो मैंने ट्रेनिंग करिए तो मैं भी यह चाहता हूं कि आपको भी कुछ नोलेज मिल जाए जिससे आपको काम करने में कोई दिक्कत ना हो और मैंना एक्सपीरियंस टार्टा मोटर में है चैर-फास का है उसके बाद मैंने मह उन्टे में भी काम किया है च्छी कमपनियों में कारे cannot ने की समझा है ऑभी सिर्फ मैं इतना इस बताबा तो मैं आपकोी बताओंगा कि मैं ओटो मॉबल्स फिल्ड में ही काम करता हूं और और मिल कि कारों के अंदर एससी electrical और mechanical तीनों पर ही डियाड़नोश करता हैं तो अब मैं आप से आगे बात करूंगा कि मैं अधिसिश्टम के अंधर आज हम बात करेंगे एसी के जो parts होते हैं एसी के पिछळी वीडियो में हमने ने देखा थे कि इसी condenser के बारे में आज हम बात करेंगे आरडी बोतल और एसी का हाई प्रेसर सुच के बारे में हाई प्रेसर सुच क्यों लगाया जाता है आरडी बोतल क्यों लगाया जाती है यह दोनों के ओपर ही हम बात करेंगे यह दोनों टोपिक रहेंगे आज हमारे और उसके बाद में हम प्रोपर तरीके से कर पाएं और उन्हें कहीं दिक्कत नहाएं और वह प्रोपर तरीके से डियाग्नोस कर लें तो यही मैं बताना चाहता हूं तो अब हम आगे अपनी वीडियो को आगे लेते हुए टोपिक को आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है क्योंकि यह इंपोर्टेंट टोपिक है और अब हम सीधे बोर्ड पे हम आपको AC सुच के बारे में हाई प्रेसर सुच और ID बोतल के बारे में बताएंगे तो हम अपने बोर्ड के ओपर आ चुके हैं तो बोर्ड के ओपर अब हम देखते हैं दोस्तों कि यह हमारा AC सिस्टम है यह का पूरा साई के लिए कैसा होता है जिसे हम एच्वी कहते हैं और जो छोटी लेवर कार होती है जो पहले आती थी उनमें खाली AC आता था लेकिन अब जितनी भी क सब्सक्राइब होता है कि हिटिंग वेंटिलेशन एयर कंडिशन सिस्टम होता है तो अब हम बात करेंगे कि एसी सिस्टम जो प्रोपर तरीके से काम कर रहा है कैसे काम करता है तो अभी हम बात करेंगे हमने जाना कि जो एसी सिस्टम होता है उसके अंदर चार मुखे condenser होता है एक उसका rd bottle और सुच होते हैं और एक होता है cooling coil यह होते हैं इनके mechanical part और electrical part में आते हैं जैसे blower हो गया आपका HP सुच हो गया आपका condenser fan हो गया यह आते हैं आपके electrical part में और जैसे कि compressor के अंदर एकलाच हो गया वहेलिक्तिकल पार्ट में समय होता है अब हम यह रडीजित के एक बारे में बात करेंगे जो यह बहुति के दाब काई में हम बात करेंगे तो यह क Computing कियों लगाई जाती है, क्योंगी आजの तारीक में जितनी बी कार आरे द fiberu को फिट कर दिया जाता एक फिल्टर की तरह ही येी काम करतार है गाड़ियों के अंदर रखें कि लगी हुई है ऑर लेकिन बहुत कारों के अंदर यह हमारा कंडेंसर होता है इसी के उपर इसको fit कर दिया जाता है तो अब हम चलते हैं RD bottle के उपर और HP जो सुच है आई प्रेसर सुच उसके बारे में भी अब हम बात करेंगे तो यह है RD bottle RD bottle में क्या होता है दोस्तों RD bottle में जैसे ही हमारी यहां से compressor से करते हैं यहां से होती हुई हमारा एक filter के अंदर होता है हम इस को गूमाते हैं जब इसके अंदर कोई भी पार्टिकल साथ है है या कोई माउस्टर आता है तो उस माउस्टर को सिस्टम में ना जाता है तो क्या होगा सिस्टम फेल हो जाएगा इसका को इतना बड़ा महतु नहीं है एक सिंगिट गलास होता है कि आपर हम गैस कुछ चेक कर सकते हैं गैस कैसे कम है या ज्यादा है उसके बारे में भी हम जो इसमें बावल आते हैं उसके बारे में भी हम जानेंगे अगर इसमें बावत नॉर्मल आ रहे हैं सही तरीके से इसी गैस चल रही है तो आप समझो इसी इसके अंदर गैस प्रॉपर है और अगर इसमें बहुत जादा स्पीड से बावत आ रहे हैं तो आप जानें कि इसके अंदर गैसे की कॉंटिट होते हैं जैसा कि आपने देखा कि कारों के अंदर आपने फ्यूल फिल्टर देखा एडर देखा धिर देखा वह भी खराब हो जाते ये क्लोज होता है पूरा होता है सुर्ब होता है तो इस लिए आप रुख जाता है अगर नया कंपरेसर लगाते हैं कब्डेब यह क्परेसर नहीं गड़ा कर देंसे लिए जितने भी पाइप हैं उन्हें आपको क्लीन करना होगा तो यह तो हुआ के अंदर एक जो यह हमारा एच्पी सुच होता है जो पाइड के अंदर लगाया होगा होता है फिसूच के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं हम चालु होता है इसका सीधा कॉन्टेक्ट होता है आज की तारीक में जितने भी इशियम होते हैं इशियम, इशियम के अंदर, इशियम होता है, इशियम के अंदर इसकी चालो होता है, क्या कि यहां इशियम जब हमारा यह सुच को ओन करता है, तब हमारा कंप्रेसर ओन होता है, जब यहां से हमारे यह सुच ओफ होगा, तो क्या होगा, यह कंप्रेसर हमारा नहीं चलेगा क्योंकि यह यहां की input लेके ही चलता कि AC Gase proper है या नहीं है यहां पर प्रिसर पुरast हो जाएगा तभी हमारा ए यphone ओनोता है नहीं तो नहीं होता अगर एसी जाधा फ्रेश किश्क चलता है जाधा खाइः の हो जाएगा उनिधो क्या होगा एशियम क्या करता है रिले को information देखे नहीं अपना यह compressor को off कर देता है जब यह information इसे मिलती है तो यह compressor off हो जाता है और फिर यह नहीं काम करता है इसी साब से यह हमारे HP सुच भी काम करता है क्योंकि आपको HP सुच अगर आपका wire हट गया है या इसका show kit खराब हो गया तो अग आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर जो हमारे एक वायर लीड होती है जो हम हाइड प्रेसर लो और हाइप प्रेसर की एक यूनिट लगाते हैं जिस पे हुआ करेंगे तो अभी हम यह देख रहे हैं कि यह जो सुच अगर खराब होता है तो हमारा AC system off हो जाएगा क्योंकि information ECM को नहीं जाएगी यह electrical पे ओप्रेटर करता है और यह pressure पे भी काम करता है जब pressure आएगा तो electrical operating system काम करेगा electrical operating system काम करने के बाद में ECM को information जाएगी ECM आगे output करता है compressor को जब compressor को information आती है relay के दुआरा तभी हमारा compressor magnetic coil on होती है और on होने के कारण वो start हो जाता है और फिर हमारा AC system का पूरा flow काम करना चालू करता है और पूरा जब flow काम करता है तो क्या होता है कि आपका AC की जो ठंडक है वो हमारे passenger compartment में पहुंच जाती है और वहां की जितनी भी humidity गर्मी होती है उसे भार निकाल देती है और fresh हवा के साजता के दुआरा वहां पे normal conditions बना देती है और वहां पे हमारा temperature बिल्कुल maintain हो जाता है उसी condition को हम AC system कहते हैं तो आई होब कि आपको मेरे ये दोनों पार्ट मैंने आपको बताया ID बोतला और HP सुच इनके बारे में आपको proper जानकारी होगी क्योंकि अगर इनकी जानकारी आपको नहीं होगी तो आप AC system पे काम करते हुए बहुत दिक्कत होगी और आप प्रोपर तरीके से काम नहीं कर इसका expensive wall के बारे में बारे में पूरा details से बताएंगे कि expensive wall और cooling coil कैसे लगती ये उसके बाद में हम blower motor के बारे में बताएंगे कि blower motor क्या होती ये कि कंडेनसर फैन के बारें बात करेंगे उससे आगें जो यह वाल्स लगें हैं इनके बारें मिहाть हैं क्यों सा टूल कों सा क्यों अपये तो आगें कि आपको ये वीडियो अच्छे लगी अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो आप इसे सेर कीजिए सस्क्राइब कीजिए और लाइक कीजिए थैंक यू विश्यू वैल्थ